तो मेरे नूब लोग में आप लोगों का सौगत है आज सुबह का मोसम दिखाते में आप लोगों कितना धुंद है पूरा अमरूत का बाग भी नहीं दिखाई दे रहा है और इसमें चिडिया बहुत ज़्यादा परिसान कर रही है जितने भी फल मतलब तयार है वो फूसमें खा खाके थोड़ा खाके खराब खर दे रही है और इसको खराब हो जाने से जानते हैं आप लोग इसको कोई लेगा नहीं इसलिए हमने क्या किया है यह जाली लगाई है जहां जहां फल है मतलब यह जाली लगा दिये हैं ताकि मतलब उसमें सुराक ना कर पाएं और कम से कम लिक्तर मरण से मौसम बहुत क्ला होई है हिए अमरूत के पेड़ के कल़ को ओult हो रहे हैं अब अक्सेल और चलिए देखते हम ये देखिए है ये सर्दी को ज़ेसि ये पूरा लाल हो यह बहुत सारे हैं जो जहील नहीं सकते वैसे पेड़ लाल हो जाते हैं पेड़ का गुरोध एकदम से कम हो जाता है ऐसे बहुत सारे पेड़ा ऐसे हो गए है जो ऐसे लाल लाल पत्ती हो गए इनकी यह देखिया और एक नई चीज आपको देखाते हूं कि वाइट उंटी का अगर फल तैयार हो जाता है तो अगर कोई उसको तोड़े ना तो अपने आप गिर जाता है चली देखते हैं यह एकदावम नीची जड़ में ही मुलब भरा हुआ है अब आप देख लिए इसके अंदर यह सायद म यह देखिए तूड़ा तो नहीं है लेकिन जादातर उमीद यह कर सकते हैं यह दिन के अंदर यह तूड़ जाएगा इसलिए मैं इसको तोड़ ले रहे हैं यह देखिए पूरा एकदम तयार है ज्यादा तर जिसमें जिसमें फलाए हैं यह जाल हमने बांद दिया है अगर बस जाएगा तो ठीक है यह दिखते हैं अक्सर सब के कलर चेंज हो रहे हैं चलिए मैं आप लोगो दिखाती हूं थाइवन केजी का जो इसके अंदर हमने फॉर्म लगा दिया है और अभी यह तयार नहीं है देखिए यह तयार नहीं है कम 600 गराम का हो गया है यह देखिए और इस पेड में सर्फ एक ही पीड एक सुरी एक ही फल है सबसे ज़्यादा पैदावार ताइवान पींगे ही देता है सबसे ज़्यादा चाहे वह पीड ही छोजाए लेकिन अपने आप मदलब फल पे फल देता रहता है तोड़े अब फल में देता रहता है बहुत ही ज्याला फल देता है ये देखें ये सारे ताइवान के हैं इतना चोटा सा पेड़ है और इसमें फल है फल लगे है देखते हैं इतना चोटा पेड़ है अभी भी सर्दी भी है लेकिन उसके बाद भी फल यह दे रहा है तो इसी वीडियो के साथ में रेंड करती हूं आपको आज कम वोसम में यहां का दिखा देरे हूं देखें दूर दूर तक देखें बाग नहीं देख रही है तो बैसा लगता हमानों पानी है पानी भारा हुआ है सब कुछ के लिएर नहीं हो रहा है चलिए मिलते हम नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद बंदे मात्रम अपना ख्याल रखेगा